दोस्तों आज हम Trick से याद करेंगे राज्यों के राजकीय वृक्ष। देखिए इंपॉर्टेंट टॉपिक है भाई, एग्जाम में क्वेश्चन पूछ ली जाए तो और आपको बिल्कुल भी रटने की जरूरत नहीं है, इन्हें हम Trick से याद करेंगे। वीडियो का एंड होते होते आपको ये सभी याद हो चुके होंगे। और इससे पहले हम राज्यों के राजकीय पशु पर भी Trick वीडियो बना चुके हैं। तो भाई स्वागत आप सभी का Gk mahatmaji में। चलिए शुरू करते हैं फटाफट। तो सबसे पहले बात करते हैं सिक्किम। सिक्किम का राजकीय वृक्ष है बुरांस। अब देखिए सिक्किम का हो गया सिक्के। अब भिखारी जो है सिक्के मांग रहा है, ए बाबूजी सिक्के दे दो। बुरांस बुरा सा, बुरांस बुरा सा मुंह बनाकर भिखारी सिक्के मांग रहे हैं, बाबूजी थोड़े सिक्के दे दो। बुरा सा मुंह बनाकर सिक्के मांग रहा, अगर ऐसे मांगेगा ए बाबूजी थोड़े सिक्के दे दो बाबूजी, हाँ तो कौन देगा मेरे भाई? तो भिखारी हमेशा बुरा सा मुंह बनाकर सिक्के मांगता है और आगे वाला बंदा भी बुरा सा मुंह बनाकर मना कर देता है, ये मेरे पास नहीं है भाई सिक्के। तो सिक्किम का राजकीय वृक्ष हो गया बुरांस, भूल मत जियो भाई। उत्तराखंड, इसका भी राजकीय वृक्ष है बुरांस। अब उत्तराखंड का हो गया उत्तरा, यानी कि उत्तराधिकारी। अब बंदे को उत्तराधिकारी बनना था लेकिन वो उत्तराधिकारी अधिकारी बन नहीं पाया, तो क्या होगा? बुरांस बुरा सा मुंह होगा भाई। बुरांस उसे बुरा लगेगा, बुरा सा लगेगा। क्यों? क्योंकि वो उत्तराधिकारी बनने का हकदार था, वो बन नहीं पाया। उत्तराखंड का राजकीय वृक्ष है बुरांस। नेक्स्ट पंजाब। पंजाब का राष्ट्रीय वृक्ष है शीशम। अब पंजाब का हो गया जाब। भाई एक बार मुझे अच्छी सी जाब मिल जाए फिर तो मैं शीशम शीश महल बना दूंगा, शीशों का शीश महल बना दूंगा। अभी तो मैं रह रहा हूं झोपड़ी में, अगर मुझे अच्छा सा जॉब मिल जाए ना फिर तो मैं अपने लिए, अपने परिवार के लिए, अपने माँ बाप के लिए शीशम शीश महल बना दूंगा शीशों का। पर कब? जब मुझे जाब मिले। पंजाब का राजकीय वृक्ष हो गया शीशम। नेक्स्ट है पश्चिम बंगाल, और पश्चिम बंगाल का राजकीय वृक्ष है चेतीवन। पश्चिम बंगाल का हो गया बंगला और चेतीवन का हो गया चेतावनी। पति के बंगले से पहुंचने से पहले ही उसे उसकी बीबी के द्वारा चेतावनी दे दी जाती है, आज ऑफिस से टाइम पर बंगले पर आना, आपने खाना भी बनाना है, बर्तन भी साफ करने हैं, कपड़े भी धोने हैं, पहले ही चेतावनी दे दी जाती है। पति बेचारा पूरा दिन ऑफिस में काम कर रहा होता है, जब वो बंगले पर लौटता है ना तो पहले ही चेतावनी दे दी जाती है, टाइम पे आ जाना बाबू, कपड़े धोने हैं, बर्तन करने हैं, झाड़ू पोछा करना है। नेक्स्ट कर्नाटक का राजकीय वृक्ष है चंदन। अब कर्नाटक का तो हो गया भाई नाटक और चंदन का हो गया चंदन तिलक। अब कई ढोंगी बाबा होते हैं, चंदन का तिलक लगाकर वो नाटक करते हैं, हे बाबूजी भिक्षाम देही माही, भिक्षाम देही माही।
तो हर एक नहीं होते, बहुत अच्छे बाबा भी होते हैं, साधु भी होते हैं, लेकिन कुछ कुछ ऐसे होते हैं जो चंदन तिलक लगाकर नाटक करते हैं। कर्नाटक का हो गया नाटक, और नाटक वो कैसे करते हैं? चंदन तिलक लगाकर। नेक्स्ट मेघालय, और मेघालय का राजकीय वृक्ष है गमरी। अब गमरी का हो गया गर्मी। गमरी गर्मी कि भाई आज तो बहुत गर्मी है, बहुत उमस है, हे मेघ कब बरसोगे? अगर मेघ बरस जाए ना तो सारी गमरी यानी कि गर्मी खत्म हो जाए, ठंडी ठंडी हवा चले चारों तरफ, ठंडक ही ठंडक हो जाए। कब? जब मेघ बरसे। भाई जब गर्मी पड़ती है ना तो सब मेघ को याद करते हैं। मेघालय का राजकीय वृक्ष हो गया गमरी। नेक्स्ट नागालैंड, और भाई नागालैंड का राजकीय वृक्ष है आल्डर। अब नागालैंड का हो गया नाग, रूम के अंदर बैठे हुए थे, अचानक से नाग आ गया तो आल डर, आल बंदे डर गए। कमरे के अंदर जितने भी बंदे बैठे थे ना, आल आल बंदे डर गए भाई। क्यों? क्योंकि नाग आ गया अचानक से। नागालैंड का राजकीय वृक्ष है आल्डर। नेक्स्ट गोवा, और गोवा का राजकीय वृक्ष है मती। मती का हो गया मस्ती, और भाई मस्ती करने हम गोवा जाते हैं, समुद्र किनारे घूमते हैं, बीच पर घूमते हैं, लेकिन मस्ती मस्ती के चक्कर में मती मारी गई, गोवा गए, हमारी पॉकेट कट गई, जितना भी पैसा था सब चला गया। तो गोवा जाइए, मस्ती करके आइए। गोवा का राजकीय वृक्ष है मती यानी कि मस्ती। नेक्स्ट है मध्य प्रदेश, और राजकीय वृक्ष है बरगद। और भाई मैं तो यही कहूंगा हर गांव के मध्य, मध्य प्रदेश में मध्य आ गया ना, हर गांव के मध्य, हर शहर के मध्य, हर राज्य के मध्य बरगद का वृक्ष होना चाहिए भाई। बरगद हर गांव के मध्य होना चाहिए, मध्य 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 प्रदेश। नेक्स्ट हिमाचल प्रदेश का राजकीय वृक्ष है देवदार। हिमाचल प्रदेश यानी कि हिमालय पर्वत देवदार, देवों का द्वार है भाई। हिमालय पर देखिए तप करते हैं जितने भी देवी देवता, लगभग लगभग सभी ने हिमालय पर तप किया। तो हम कह सकते हैं हिमाचल प्रदेश यानी कि हिमालय पर्वत देवों का द्वार है, देवदार। और भाई कोई भी टॉपिक हो जिस पर आपको ट्रिक चाहिए, एक बार कमेंट्स बॉक्स में बता दीजिएगा, हम पूरी कोशिश करेंगे उस पर जल्द से जल्द ट्रिक वीडियो बनाने की। नेक्स्ट आसाम, आसाम का राजकीय वृक्ष है होलोंग। अरुणाचल प्रदेश का भी राजकीय वृक्ष है होलोंग। अब देखिए जब भी आसाम आता है तो हम उसको आसाम की चाय से रिलेट करते हैं। आसाम की चाय वर्ल्ड फेमस है, और आसाम की चाय जब और भी जबरदस्त बनती है जब उसमें हो लौंग, हो लौंग, भाई चाय में हम लौंग डालते हैं ना, तो आसाम की चाय है, ठीक है, वो और भी जबरदस्त कब बनेगी? जब उसके अंदर हो लौंग, हो लौंग वृक्ष हो गया आसाम का राजकीय वृक्ष। और अरुणाचल प्रदेश का हो गया अरुण, और भाई अरुण ना आसाम की चाय को ना लौंग मिलाकर इतनी जबरदस्त बनाता है कि भाई मजे आ जाते हैं। अरुण आसाम की चाय में लौंग डालकर जबरदस्त बनाता है, मजे आ जाता है पीने में। तो आसाम और अरुणाचल प्रदेश का राजकीय वृक्ष हो गया होलोंग, भूल मत जाइयो भाई। नेक्स्ट महाराष्ट्र, महाराष्ट्र का राजकीय वृक्ष है आम और गुजरात का भी राष्ट्रीय वृक्ष है आम। महाराष्ट्र का हो गया महान राष्ट्र में आम आदमी गुजरात यानी कि गुजारा नहीं कर सकता। भाई छोटा मोटा राष्ट्र है तो गुजारा हो जाएगा, दस रुपए किलो सब्जी मिल जाती है, पंद्रह रुपए किलो ये मिल जाता है, दाल चावल सब मिल जाता है। अगर महान राष्ट्र है तो आम आदमी का गुजारा नहीं होगा। महाराष्ट्र और गुजरात का राष्ट्रीय वृक्ष आम हो गया। नेक्स्ट तमिलनाडु का राजकीय वृक्ष है ताड़। अब तमिल तुम मिल, तमिल तुम मिलने जाओ भाई नेताजी से तो आपको लताड़ पड़ेगी, आपको ताड़ पड़ेगी। क्यों आए हो यहां पर, किससे मिलना है, नेताजी नहीं है। तो भाई वोट मांगनी होगी तब वो आएंगे, पैर पकड़ेंगे, हाथ जोड़ेंगे। लेकिन जब तुम मिलने जाओ तमिल तो आपको ताड़ पड़ती है, लताड़ पड़ती है। कहने का मतलब यह है तमिलनाडु का राजकीय वृक्ष हो गया ताड़। नेक्स्ट है केरल, और भाई बिल्कुल ईजी है, केरल का राजकीय वृक्ष है नारियल, कोकोनट। उसके बाद है त्रिपुरा, त्रिपुरा का राजकीय वृक्ष है अगर। अब ये बिल्कुल इजी हो गया, देखिए त्रिपुरा की राजधानी अगरतला, तो त्रिपुरा का राजकीय वृक्ष भी हो गया अगर, अगर तला, आसान है ना बिल्कुल। तेलंगाना का राजकीय वृक्ष है जम्मी ट्री। अब तेलंगाना का हो गया तेज गाना। बंदा जो है गायक है लेकिन बिल्कुल धीरे धीरे गाता है, उसे पॉपुलैरिटी नहीं मिलती। पर किसी ने बताया तू तेज गाना, तेज गाना तेलंगाना। उसने पूछा भाई कितना तेज गाऊं? इतना तेज गा कि जमी यानी कि जमीन हिल जाए, जमी जमीन हिल जाए, इतना तेज गा, फिर देख तेरे को रातों रात पॉपुलैरिटी मिलती है। तो तेलंगाना का राजकीय वृक्ष है जमी ट्रिप, तेज गाओ इतना कि जमी यानी कि जमीन हिल जाए। देखिए दोस्तों बिल्कुल इजी Trick है, फनी Trick है, बस एक बार रिलेट करके आप अपने माइंड में बैठा लीजिए। इंपॉर्टेंट टॉपिक है भाई, किसी भी एग्जाम में यहां से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। एक बार इस वीडियो को आप अच्छे से देख लेंगे तो हंड्रेड वन परसेंट आपका यहां से क्वेश्चन गलत नहीं होगा। नेक्स्ट आंध्र प्रदेश, और इसका राजकीय वृक्ष है नीम। अब भाई आंध्र, अंधा व्यक्ति, ब्लाइंड पर्सन, बेचारा अंधकार ही अंधकार है चारों तरफ, और नीम जो है वो एक प्रकार की औषधि है। नीम का उपयोग करके अंधे व्यक्ति की भी आंखों की रोशनी आ सकती है। तो आंध्र प्रदेश अंधे व्यक्ति के लिए नीम एक औषधि का काम करता है। तो आंध्र प्रदेश का राष्ट्रीय वृक्ष हो गया नीम। नेक्स्ट मणिपुर, और मणिपुर का राजकीय वृक्ष है तोना। तोना तू ना भाई, तो ना तू ना भाई मनी बहुत वेस्ट करता है, ब्रांडेड शूज पहनता है, ब्रांडेड कपड़े पहनता है, आईफोन रखता है, भाई तू ना बहुत मनी वेस्ट करता है, मनी मणिपुर, तो ना तू ना भाई मनी बहुत वेस्ट करता है, इतनी मत वेस्ट किया कर। नेक्स्ट राजस्थान, और राजस्थान का राजकीय वृक्ष है खेजड़ी। अब खेजड़ी से कहीं ना कहीं खेतड़ी याद आता है, खेतड़ी राजस्थान में भाई कॉपर के लिए प्रसिद्ध है, तो खेजड़ी से याद आता है खेतड़ी, और खेतड़ी राजस्थान में है, ऐसे भी याद रख सकते हैं। नेक्स्ट छत्तीसगढ़ का राजकीय वृक्ष है साल, झारखंड का राजकीय वृक्ष है साल। अब देखिए छत्तीसगढ़ का हो गया छत्तीस और साल का हो गया साल। छत्तीस साल से बंदा झारखंड झाड़ झंकड़ काट रहा है, बंदा बेचारा इतना बेरोजगार है, कहीं कोई काम धंधा नहीं मिला, छत्तीस साल से झाड़ झंकड़ काट रहा है। बस इतना याद रखना, छत्तीसगढ़ और झारखंड दोनों का ही राजकीय वृक्ष हो गया साल, छत्तीस साल से झाड़ झंकड़ काट रहा है बस। मिजोरम का राजकीय वृक्ष है नागकेसर। अब मिजोरम का हो गया मी जोर, मैंने जोर से, मिजोरम मैंने जोर से, पूरे जोर से नाग का सर पकड़ा, नाग के सर। भाई हम सब बैठे हुए थे, अचानक से नाग आ गया तो किसी ने हाथ नहीं लगाया, सब डर गए। मिजोरम मैंने पूरे जोर से नाग के सर, नाग का सर पकड़ा, अगर पूंछ पकड़ू तो मुझे काट ले, तो मैंने पूरे जोर से मिजोरम, मैंने जोर से नाग का सर पकड़ा, नाग केसर हो गया मिजोरम का राजकीय वृक्ष। नेक्स्ट उत्तर प्रदेश का राजकीय वृक्ष है अशोक। उत्तर, क्वेश्चन, आंसर, पर्सन, उत्तर। जब भी आप टेस्ट देने जाते हैं आपका एक भी उत्तर गलत हो जाता है तो आप शोक में डूब जाते हैं, शोक शोक करने लगते हैं, शोक में डूब जाते हैं। और क्यों ना करे भाई, एक एक नंबर पर, आधे आधे नंबर पर, दो दो पॉइंट पर सिलेक्शन रुक जाता है। अगर आपका उत्तर गलत हो गया तो आप शोक में डूब जाते हैं। उत्तर प्रदेश का राजकीय वृक्ष है अशोक। उसके बाद है बिहार, उड़ीसा और हरियाणा, तीनों का ही राजकीय वृक्ष है पीपल। बिहार, उड़ीसा, हरियाणा का राजकीय वृक्ष है पीपल, इसे आप याद रख लेना। अब बात करते हैं केंद्र शासित प्रदेशों की। जम्मू कश्मीर का राजकीय वृक्ष है चिनार, दिल्ली का है गुलमोहर, चंडीगढ़ का है आम, पुडुचेरी का है बिलाव, लक्षद्वीप का है नागदामिनी, अंडमान निकोबार का अंडमान रेडवुड, लद्दाख का अभी तक तय नहीं किया गया, दादर नगर हवेली और दमनदीप का भी अभी तक राजकीय वृक्ष तय नहीं किया गया है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।